हेलो डियर स्टूडेंट, प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग Exercise 11 का क्वेश्चन नंबर सत्ताईस और उससे आगे क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे। बाकी अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे या कहीं पर भी डाउट हो तो सारे वीडियोस का लिंक प्लस मेरे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर बोल रहा है कि ये ना parallelogram A B C D, A B C D एक पैरेललोग्राम है। Any point E is taken on the side B C, यानी इस पैरेललोग्राम के एक साइड बी सी में एक पॉइंट ई कहीं पर से लिया गया। अब जो है ए से लेकर के ई तक मिलाया गया, यानी A E and D C when produce, यानी कि अभी मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा कि डी सी को कैसे प्रोड्यूस किया जाता है और उसमें ए ई को कैसे बढ़ाया गया, तो वो दोनों मिल करके जाकर एम पर मिल जाते हैं। अब हमको ये प्रूफ करना है कि जो ट्रायंगल बनेगा ए डी एम और वो उसका जो एरिया होगा वो इक्वल होगा quadrilateral A B M C के एरिया के। ठीक है, तो अब ये कहाँ कहाँ पर बनेंगे, ये क्या बोला गया है क्वेश्चन में, ये आपको डायग्राम के थ्रू समझाते हैं। तो देखो, पहले तो आप इस डायग्राम को समझो कि हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, इसमें एक पॉइंट लिया जाता है बी सी साइड पर, एक पॉइंट ई कहीं पर भी आप ले सकते हो। अब बोला गया है कि ए ई को और डी सी को जब प्रोड्यूस किया जाता है, यानी कि आगे बढ़ाया जाता है इस तरीके से, तो वो दोनों जा करके एम नाम के एक पॉइंट पर मिलते हैं। अब क्या बोल रहा है कि आप ये प्रूफ करो कि ए डी एम जो एक ट्रायंगल है, देखो A sorry A D M ये बड़ा सा ट्रायंगल आपको दिख रहा है, उसका एरिया जो होगा इक्वल होगा ए बी एम सी के। तो अब ए बी एम सी कहाँ पर बन रहा है भाई, तो ये देखो ए बी हो गया। अब इसको हम लोग को एम में मिलाना पड़ेगा तब तो ये बनेगा ना, तो यहाँ पर इसको मिला दिए इस तरीके से, ठीक है, एक सेकेंड तो अच्छे से मिल जाए भाई, हाँ। और उसके बाद इसको भी अब ऐसे मिलाना पड़ेगा तब तो ये क्वाड्रिलेटरल बनेगा पूरा। तो इस ए सी को भी आपस में मिला देता हूँ। एक सेकेंड, स्केल यहीं पर रखा हुआ है, जल्दी से इसका यूज़ कर लेता हूँ, नहीं तो बहुत बेकार दिखता है मुझे ऐसी गंदी गंदी लाइन, ये अच्छी नहीं दिख रही है, कोई बात नहीं। तो ये वाला जो क्वाड्रिलेटरल बना है ना अभी मैंने, इसका एरिया और इस ट्रायंगल के एरिया अपने को इक्वल प्रूव करना है। अब क्या करेंगे इसके लिए, तो हम लोग यूज़ करेंगे इन ट्रायंगल्स का, यानी कि सबसे पहले ए डी सी जो ट्रायंगल बना है इसका यूज़ करो। तो आप लोग लिखो यहाँ पर in triangle A D C. अब यहाँ पर ना हमारे पास अगर हम लोग इसका एरिया देखें तो हाइट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये पैरेललोग्राम है तो तिरछा जाएगा हाइट। तो आप लोग क्या करो कि ये तो सीधा एकदम लाइन निकला है ना, तो यहाँ से एक ऐसे सीधा लाइन ड्रॉ करो, इसको आप लोग कंस्ट्रक्ट कर सकते हो, और इसका नाम, और इसको भी यहाँ से ए बी को भी इधर बढ़ा दो। अब ये लाइन हमने जो बनाया है ये केवल इसलिए बनाया है ताकि इसको हम लोग हाइट प्रूव कर सके या कह सके कि ये हमारी हाइट है, और ये जो हाइट होगी ना ये पूरे क्वाड्रिलेटरल के लिए है, चाहे कहीं पर भी। अगर आप ए बी एम सी ये वाला भी अगर आप देखते हो तो इसमें भी ये हाइट का काम करेगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ एकदम परपेंडिकुलर एकदम सीधा लाइन बना हुआ है। या अगर हम लोग ए एम क्या नाम था इसका, ए डी एम था ना, तो ए डी एम ये वाला अगर अपन ट्रायंगल लें तो उसमें भी ये हाइट का काम करेगा, क्योंकि ये वाला इस पॉइंट से लेकर के इस ए के सीधाई में आ रहा है, तो ये जो आया है लाइन ये हाइट है दोनों का। Is that clear? इसको आप लोग इस टाइप से बना भी देना एग्जाम में, ताकि आपके टीचर को समझ में आए कि आपने हाइट किसको लिया है। ओके, अब हम लोग क्या बता रहे थे आपको कि ए डी सी ट्रायंगल लेंगे, इसमें हमारा मान लो ये बेस हो गया और ये वाली हाइट हो जाएगी। आप लोग चाहो तो इसको भी ऐसे सीधा हाइट यहाँ पर बना सकते हो। कभी भी इस टाइप से ट्रायंगल अगर तिरछा ट्रायंगल रहता है तब हम लोग क्या करते हैं, एक सीधी लाइन ऐसे ड्रॉ करते हैं ना नाइन्टी डिग्री का जो ट्रायंगल के बाहर होता है, तो ये वाला भी इस ट्रायंगल का ही हाइट कहलाएगा, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। बेस हम लोग ले लेते हैं सी डी को, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि एरिया निकालना है, अगर मुझे इसका एरिया अगर मुझे ए डी सी का निकालना है तो उसके लिए हम लोग करेंगे one by two multiply base और मल्टीप्लाई हाइट। तो बेस जो होगा वो मैं ले लेता हूँ ये वाला लाइन को, ताकि ये मेरी हाइट हो जाए। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बेस जगह पे सी डी और मल्टीप्लाई हाइट की जगह पर एच ही रहने देता हूँ। ओके, उसी तरीके से अब मैं ए बी एम ये जो ट्रायंगल है ना इसका यूज़ करूँगा। यहाँ लिखूंगा in triangle A B M. अब ए बी एम में भी सेम फॉर्मूला लगेगा, one by two into base into height, यही फॉर्मूला लगेगा। बस यहाँ पर फर्क क्या होगा कि इस बार जो बेस है वो मेरा ए बी हो जाएगा। ए बी एम के लिए अगर बेस में ए बी लूँगा तब ये सीधी हाइट हो जाएगी इसकी, तो यहाँ पर बेस की जगह मैं ए बी लिख देता हूँ और हाइट जो है वो इक्वल है, एच ही रहेगा दोनों के लिए। तो हम लोग क्या जानते हैं, किसी भी पैरेललोग्राम में अगर हमारे पास एक पैरेललोग्राम है तो उसकी अगर हम लोग दो साइड ले लें, ठीक है, तो यहाँ पर पैरेललोग्राम का ए बी, वैसे मैं ए बी एम लेकर के कुछ गलती कर तो नहीं रहा हूँ ना, ए बी एम चलेगा ना, चलेगा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ए बी एम में हमारा कोई भी अगर पैरेललोग्राम होता है तो उसमें क्या करता है, जो डायगोनल होता है वो उस पैरेललोग्राम को दो इक्वल क्या बोलते हैं एरिया में डिवाइड कर देता है। या ये कह सकते हो कि अगर ए बी सी डी हमारा एक पैरेललोग्राम है तो इसमें ये जो साइड होगा हमारा ए बी और ये जो साइड होगा डी सी, ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो इसको आप यहाँ पर नोट कर दो कि हमारा ए बी जो है वो इक्वल है सी डी के, और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारा ए बी सी डी जो है स्टार्टिंग में ही बोला गया था पैरेललोग्राम, तो is a parallelogram. Okay, तो अब अगर ए बी और सी डी आपस में इक्वल हैं तो देखो यहाँ पर सी डी लिखा है मैंने, यहाँ पर ए बी लिखा है, हाफ का मतलब हाफ ही होता है और हाइट भी दोनों में इक्वल है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका जो एरिया होगा और इसका जो एरिया होगा वो दोनों भी आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सो हमारा जो एरिया होगा ट्रायंगल का, area of triangle A D C, वो इक्वल हो जाएगा area of triangle A B M के। मैं यहाँ पर ना ए आर नहीं लिख रहा हूँ, आप लोग बस मैं शॉर्टकट में ट्रायंगल बना दे रहा हूँ, आप लोग इस तरीके से ए आर ए आर भी एग्जाम में जरूर लिख देना ना, ताकि समझ में आए कि हम लोग एरिया बता रहे हैं। ओके, तो इन दोनों का एरिया आपस में क्या हमने कर दिया, इक्वल प्रूव कर दिया। अब आप क्या करो, दोनों साइड सेम चीज को ऐड कर दो। कौन सी चीज ऐड करना वो देखो, यहाँ पर आप कर दो ऐड ए एम सी, ये जो हमारा ए एम सी छोटा सा ट्रायंगल है ना, ये आप इन दोनों में ऐड कर दो। तो यहाँ पर हम लिख, ऐसे लिखेंगे area of triangle A D C में प्लस कर दिया हमने ट्रायंगल ए एम सी को, और इधर भी इक्वल की साइड में भी जहाँ पर हमारा ए बी एम है इसमें भी हमने प्लस कर दिया ट्रायंगल ए एम सी को। तो अब दोनों में प्लस करने से फायदा क्या हुआ, देखो ए डी सी और ए एम सी मिलकर क्या बन रहे हैं, ए डी सी और ए एम सी, इसको हम अगर मिला दें तो कंप्लीट हमारा ए डी एम ये ट्रायंगल बन जा रहा है। उसी तरीके से ए बी एम में अगर हमने ए एम सी को प्लस कर दिया तो उसमें हमारा क्या बन जा रहा है, ये एक क्वाड्रिलेटरल बन जा रहा है जिसका नाम ए बी एम सी है, जो कि हमको क्वेश्चन में दिया था। तो बस इसके बदले में वो आप उतार दो कि फाइनली ये प्रूफ हो गया कि जो एरिया होगा इन दोनों को प्लस करने के बाद ट्रायंगल ए डी एम बनेगा वो, और इधर जो होगा हमारा एरिया वो बनेगा ट्रायंगल नहीं रहेगा वो वो डायरेक्ट हमारा ए बी एम सी रहेगा, ये क्वाड्रिलेटरल है। तो इन दोनों का एरिया यहाँ पर इक्वल प्रूफ हो गया, यही अपने को करना था, खेल खत्म। I hope आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट हो तो इंस्टा के थ्रू आप हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन के पास।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि पी क्यू आर एस जो है वो मिड पॉइंट्स हैं side A B B C C D and D A के, जो कि एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी। तो ये मिड पॉइंट थ्योरम जो हमने पहले पढ़ रखा है ना, वही यहाँ पर यूज होने वाला है। देखो ए बी सी डी एक हमारा पैरेललोग्राम है, ठीक है। इसमें जो पी क्यू आर और एस दिख रहे हैं आपको, ये सभी मिड पॉइंट्स हैं सभी साइड के। जैसे ए बी का मिड पॉइंट पी है, ए डी का मिड पॉइंट एस है, इस टाइप से चल रहा है। हमको ये शो करना है कि पी क्यू आर एस जो अंदर में बना हुआ है ना, जो मिड पॉइंट को मिला करके बन रहा है, वो भी एक पैरेललोग्राम होगा। जैसे बाहर अगर पैरेललोग्राम है तो अंदर के मिड पॉइंट भी एक पैरेललोग्राम बनाएंगे। और उसके अलावा जो P Q R S parallelogram है उसका अगर एरिया देखें तो वो क्या होगा, हाफ होगा area of A B C D के, यानी कंप्लीट का एरिया का ये आधा होगा। तो देखो पैरेललोग्राम वाला तो क्वेश्चन हमने पहले भी आपको समझाया है, ये आपको याद भले ना आ रहा होगा, लेकिन पहले हमने मिड पॉइंट थ्योरम में आपको समझा रखा है कि कभी भी एक पैरेललोग्राम के बीच में अंदर जो बनता है ना मिड पॉइंट से, वो भी पैरेललोग्राम होता है, हमने प्रूव कर रखा है। फिर से करेंगे, चिंता मत करो। इस बार नया आपको ये सीखने को मिलेगा कि इसका एरिया जो होता है इस कंप्लीट वाले का आधा कैसे निकाला जाता है। आइए सॉल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने डायग्राम बना लिया है, जल्दी से समझेंगे। सबसे पहले हमको अगर इसको पैरेललोग्राम प्रूफ करना है तो क्या करना पड़ेगा, इसके दो साइड को आपस में पैरेलल और इक्वल प्रूफ करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग मिड पॉइंट थ्योरम का यूज़ करेंगे। हम लोग इस ए सी को मिला देंगे, वैसे तो आपके बुक में मिला हुआ था, बाकी अगर एग्जाम में आ जाए और नहीं मिला हो रहा है ना तो आप इस तरीके से ए सी को मिला देना और बाद में एस क्यू को मिला देना, इसका बाद में काम आएगा, ठीक है। तो पहले हम लोग ए बी सी जो है इस ट्रायंगल को यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ मैं लिखूंगा in triangle A B C, okay. तो ए बी सी में हम लोग क्या जानते हैं भैया कि ये P और Q जो है इन दोनों साइड का मिड पॉइंट है, ठीक है। तो किसी भी ट्रायंगल में दो साइड के मिड पॉइंट को मिला करके जो लाइन बनती है वो थर्ड वाले साइड के यानी ए सी के पैरेलल भी होती है और हाफ भी होती है। ये रूल आपने मिड पॉइंट थ्योरम में पढ़ रखा है। तो इसको मैं डायरेक्ट लिखूंगा कि हमारा जो पी क्यू होगा, पी क्यू वो क्या हो जाएगा भैया, वो इक्वल हो जाएगा हाफ ऑफ, है ना, P Q is equal to half of A C, और साथ ही साथ पी क्यू जो होगा वो पैरेलल भी होगा ए सी का। और ये हमको कैसे पता चला, तो ये हमने मिड पॉइंट पढ़ रखा था बहुत पहले, हाँ ठीक है। तो ये हमारा मिड पॉइंट थ्योरम यहाँ पर हमने लगा दिया, इतना समझ में आ गया। उसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, ऊपर वाला जो ट्रायंगल है ए डी सी ना, इसका भी यूज करेंगे। तो यहाँ पर मैं साइड में लिख देता हूँ in triangle A D C. A D C में भी सेम चीज़ वही हो रहा है कि ये एस और आर जो है वो इस इन दोनों साइड के मिड पॉइंट हैं। तो ये जो हमारा एस आर जो लाइन बनेगा ये इस वाले थर्ड वाले साइड ए सी का क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा हाफ के। तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे कि जो एस आर है वो इक्वल है हाफ ऑफ ए सी का, एंड साथ ही साथ जो एस आर होगा वो इक्वल सॉरी पैरेलल हो जाएगा हमारे ए सी के। और ये भी वही मिड पॉइंट थ्योरम है, तो यहाँ पर आप लोग लिख लेना इसी चीज़ को। तो अब इसको अगर मैं इक्वेशन वन मान लूँ, इसको अगर मैं इक्वेशन नंबर टू मान लूँ, तो यहाँ से हमको क्या दिख रहा है कि हमारा आ, क्या बोलते हैं पी क्यू ये भी इक्वल है हाफ ऑफ ए सी का, और एस आर भी जो है वो इक्वल है हाफ ऑफ ए सी के। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फ्रॉम Equation one and two. यहाँ से हमको ये क्लियर हो गया कि पी क्यू और एस आर जो होंगे आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि दोनों हाफ ऑफ ए क्यू के सॉरी ए सी के इक्वल हैं। आप लोग चाहो तो इसको भी यहाँ पे बता सकते हो कि ये दोनों इक्वल इसलिए हैं क्योंकि दोनों इक्वल हैं हाफ ऑफ ए सी का। साथ ही साथ पी क्यू और ये जो हमारा एस आर है ये आपस में पैरेलल भी हो जाएगा, क्योंकि दोनों ए सी के पैरेलल हैं, तो ये दोनों भी आपस में पैरेलल हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग इसको भी बता सकते हो कि ये पैरेलल है ए सी के, इसलिए दोनों आपस में पैरेलल हो जाएंगे। तो अब यहाँ से हमारा दोनों इक्वल और पैरेलल हो गया सिंस, इसीलिए हमारा सो आप करके लिख सकते हो हेंस या सो हमारा जो पी क्यू आर एस होगा वो एक पैरेललोग्राम होगा। तो P Q R S is a parallelogram. तो एक चीज़ आपको इस तरीके से हम सिंपल तरीके से सॉल्व कर लेना। अब सेकेंड चीज़ जो है हमको एरिया प्रूव करना था कि जो पी क्यू आर एस है हमारा, इसका जो एरिया है वो कंप्लीट वाले एरिया के आधा है। तो उसके लिए आप क्या करो, इसको दो पार्ट में डिवाइड करो कि हमारा जो पी क्यू आर एस है इसका एरिया निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पी क्यू एस एक ट्रायंगल लेंगे और इधर हमारा क्यू आर एस एक ट्रायंगल लेंगे। तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे कि area of P Q R S, P Q R S का एरिया निकालने के लिए हम लोग दो चीज़ का एरिया लेंगे, area of triangle P Q S and इसमें प्लस कर देंगे area of triangle Q R S को, ठीक है। ये क्यू आर एस ऊपर वाला ट्रायंगल हो गया, पी क्यू एस नीचे वाला ट्रायंगल हो गया। तो इससे हमारा पी क्यू आर एस का एरिया निकलेगा, इतना समझ में आ गया। उसके बाद हम लोग बताएंगे ये जो कंप्लीट हमारा ए बी सी डी है इसका अगर हमें एरिया निकालना है तो हम लोग यूज़ करेंगे ए बी क्यू एस को, ये वाला हमारा जो क्वाड्रिलेटरल है इसमें, और फिर क्यू सी ये वाला क्यू सी या फिर S Q C D, S Q C D ज़्यादा अच्छा नाम है, तो ये वाला क्वाड्रिलेटरल, इन ये वाला क्वाड्रिलेटरल और ये वाला क्वाड्रिलेटरल को ऐड करेंगे तो पूरा ए बी सी डी का हमारा एरिया निकल जाएगा। तो वो भी हम लोग लिख लेते हैं कि area of A B C D, अगर ए बी सी डी का एरिया निकालना है तो उसके लिए हम लोग निकालेंगे एरिया किसका, तो ए बी क्यू एस का, और उसमें प्लस कर देंगे area Q S Q S Q C D. ये थोड़ा अच्छा नाम लग रहा है, ठीक है ना, तो कन्फ्यूजन मुझे बोलने में बहुत दिक्कत होता है इतना लंबा लंबा लंबा। तो ये हो जाएगा हमारा इस तरीके से। अब सॉल्व, अब कैसे सॉल्व करना है वो समझो जल्दी से। तो जो थ्योरम हमने अभी इस वाले चैप्टर में पढ़ा है ना, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि कभी भी जब कोई भी दो, यानी जैसे मान लो हमारे पास दो पैरेलल लाइन है, ठीक है, इसके बीच में एक हमारे पास पैरेललोग्राम आ गया, ये हमने पैरेललोग्राम बना दिया, और इसी सेम बेस का यूज़ करके एक ट्रायंगल बन गया इसी दोनों पैरेलल लाइन के बीच में। तब क्या होता है कि जो ट्रायंगल का एरिया होता है इस पैरेललोग्राम के एरिया का आधा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास आप लोग ध्यान से देखो इस डायग्राम को, तो अगर मैं इसको आपको इधर से दिखाऊं, उल्टा घुमा करके दिखाऊं, तो हमारा जो ट्रायंगल ये वाला है पी क्यू एस जो हमने नाम दिया है ये, और ये जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है ए बी क्यू एस, ये दोनों सेम बेस में है, है ना। दोनों का बेस जो है ये एस क्यू है, और ये दोनों का जो पैरेलल है वो भी दोनों सेम है, ए बी और एस क्यू के बीच में ही ये दोनों आ रहे हैं। ए बी एस क्यू के बीच में हमारा ये पैरेललोग्राम भी बन रहा है और ये ट्रायंगल भी बन रहा है। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि हमारा जो एरिया होगा, area of triangle ट्रायंगल पी क्यू एस, ठीक है, पी क्यू एस का जो एरिया होगा वो जो होगा हाफ हो जाएगा हमारा आ, किसके एरिया के भाई, तो area of A B Q S, ठीक है, ए बी क्यू एस का एरिया का आधा हो जाएगा, क्योंकि ये जो है हमारा इन दोनों इन दोनों का बेस जो है सेम है। यहाँ पर आप लिख भी दोगे इस चीज़ को, क्योंकि ट्रायंगल एंड या फिर आप लोग डायरेक्ट शॉर्टकट में लिखो विथ सेम बेस, यानी कि बेस जो है वो सेम है, कौन सा, तो भैया क्यू एस जो है ना वो सेम बेस है, एंड बिटवीन सेम पैरेलल, ठीक है, सेम पैरेलल। और सेम पैरेलल कौन कौन से हैं, तो ए बी और क्यू एस सेम पैरेलल हैं, A B and Q S. तो इस तरीके से हमारा ये थ्योरम यहाँ पर काम करेगा और ये जो इसका एरिया जो होगा वो इसके आधा हो जाएगा। उसी तरीके से ऊपर वाला भी सेम टू सेम वही चीज़ होगा। एस आर क्यू जो है ना, ये जो ट्रायंगल है ये इन दोनों यानी ये ट्रायंगल और एस क्यू सी डी जो है ये क्वाड्रिलेटरल, इन दोनों का बेस जो है वही एस क्यू है और ये वाला पैरेलल और ये पैरेलल के बीच में दोनों चीज़ें आ रही हैं। तो यहाँ भी हम लोग ऐसे लिखेंगे कि जो एरिया ऑफ हमारा ट्रायंगल क्यू आर एस होगा वो इक्वल हो जाएगा हाफ ऑफ एरिया ऑफ हमारा जो क्वाड्रिलेटरल है S Q S Q C D के। और यहाँ पर भी यही सेम चीज़ उतर जाएगा, बस यहाँ पर जो पैरेलल है वो अलग हो जाएगा। एक पैरेलल तो हमारा एस क्यू हो जाएगा और दूसरा वाला पैरेलल ऊपर वाला सी डी हो जाएगा, S Q and C D, ठीक है। ये दोनों पैरेलल के बीच में ये दोनों आ रहे हैं हमारे, ओके। बाकी सब सेम टू सेम उतार देना। तो अब अगर मैं इन लोग को कुछ इक्वेशन वगैरह नाम दे दूँ, जैसे इसको इक्वेशन नंबर में आप थ्री दे दूँ क्योंकि पहले हमने वन टू यूज़ कर लिया है, इसको फोर दे दूँ, इसको मैं इक्वेशन नंबर फाइव दे दूँ और इसको इक्वेशन नंबर मैं अगर सिक्स दे देता हूँ। तो मैं फाइव और सिक्स में से इन दोनों का वैल्यू को यहाँ पर पुट करता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग इसको लिखेंगे from equation one five and six. One five and six में से हम लोग को क्या समझ में आ रहा है कि हमारा जो पी क्यू आर एस होगा, ठीक है, पी क्यू आर एस का जो एरिया होगा वो इक्वल हो जाएगा पी क्यू एस के बदले में इसको मैं पुट कर सकता हूँ half of area of A B Q S, ठीक है, और उसके बदले में ये वाला जो क्यू आर एस है इसके बदले में इसको पुट कर सकता हूँ, तो यहाँ पर प्लस में half of area of S Q C D. Is that clear? तो इसके अलावा हमारा अगर हम लोग अब यहाँ पर अगर इक्वेशन नंबर फोर में देखें तो ए बी क्यू एस और S Q D, A B Q S S Q C D, इन दोनों का जो सम होता है वो किसके बराबर होता है, वो हमारा ए बी सी डी के बराबर होता है। तो हाफ को हम लोग दोनों में से कॉमन ले सकते हैं, तो हाफ को साइड में निकाल दो। यहाँ पर आप लोग लिखो area of P Q R S is equal to, half को हम दोनों में से कॉमन ले लिए, यहाँ पर हमारे पास ए बी क्यू एस और एस क्यू डी के जगह पे आप लोग चाहो तो एक ही स्टेप लिख सकते हो, इसको एक बार लिख ही देता हूँ मैं, जब इतना मेहनत कर ही दिया हूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा मेहनत के लिए मैं क्यों अपना काम बढ़ाऊँ। ये हो जाएगा हमारा A B Q S plus में area of S Q C D, ठीक है। इतना समझ में आ गया। हमने क्या किया, दोनों में से हाफ को कॉमन ले लिया और इन दोनों का जो सम होता है ये हमारा क्या होता है, ए बी सी डी होता है। तो बस यहाँ पर अब ए बी सी डी लिख दो, तो area of P Q R S is equal to half of area of A B C D. और ये हमको कैसे पता चला, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फ्रॉम इक्वेशन फोर। बस खेल खत्म। और यही अपने को प्रूव करना था। I hope ये भी आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। बस दो क्वेश्चन मिला करके दे दिया था, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग गया एक्स्ट्रा। ये वाली चीज़ें तो आपने पहले ही पढ़ रखी है, इसको कैसे पैरेललोग्राम प्रूव किया जाता है ये आपने नया चीज़ सीखा, बाकी ये भी आपने पहले पढ़ रखा है, बस थोड़ा सा उसमें इंक्लूड किया हमने, ठीक है। I hope आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे सॉल्व करते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कहा जा रहा है कि एक ट्रायंगल ए बी सी है, उसके जो मीडियन बी ई और सी एफ जो है ना वो इंटरसेक्ट हो रहे हैं जी पर। तो आपको ये प्रूव करना है कि जो ट्रायंगल बनेगा उस कंडीशन में बी सी जी, उसका एरिया जो होगा इक्वल हो जाएगा ए एफ जी ई के। तो अब ये कहाँ पर बन रहा है अभी आपको समझाता हूँ, आइए डायग्राम के थ्रू। तो देखो यहाँ हमने एक ट्रायंगल बना लिया जिसका नाम था ए बी सी। इसके दो मीडियन है, एक तो बी ई है ये वाली लाइन। मीडियन का काम क्या होता है कि ट्रायंगल को दो बराबर बराबर एरिया में डिवाइड कर देना, ठीक है। यानी कि ए बी ई जो होगा इसका एरिया और बी ई सी जो है इसका एरिया आपस में बराबर होंगे, ओके। उसी तरीके से दूसरा मीडियन जो है वो सी एफ है, और ये दोनों जो मीडियंस हैं आपस में जी में टकरा रही हैं, इंटरसेक्ट हो रही हैं। हमको ये प्रूव करना था कि जो एरिया हम लोग को क्या प्रूव करना पड़ेगा, तो मैं वो लिख लेता हूँ। हमको प्रूव करना है एरिया ऑफ ए जो ट्रायंगल दिया था ना पहले B C G, B C और जी, ये जो ट्रायंगल इसका area, area of triangle B C G जो है वो इक्वल है किसके एरिया के भाई, तो area of A F G E, A F G E, ये अपने को क्वेश्चन में प्रूव करना है, ओके। तो कैसे प्रूव करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग ये जानते हैं कि ए बी सी ट्रायंगल है, अगर सी एफ मीडियन है, यहाँ पर लिखेंगे हम लोग C F is median, C F अगर हमारा मीडियन है तो उस कंडीशन में है ना of A B C, of triangle A B C, तो अगर ये ए बी सी का मीडियन है तो ये मैंने जैसे आपको बताया कि अगर सी एफ मीडियन है तो इधर का जो एरिया होगा और इधर का जो एरिया होगा बराबर हो जाएगा, यानी कि हमारा बी सी एफ और ए सी एफ ये दोनों का जो एरिया होगा आपस में इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ area of triangle A C F is equal to area of triangle B C F, दोनों का एरिया इक्वल हो जाएगा। और क्यों इक्वल होगा, क्योंकि दोनों जो है ये कंप्लीट वाले के आधे हो जाएंगे, यानी कि ये दोनों आधे हैं ट्रायंगल ए बी सी के, इसीलिए ये दोनों आपस में इक्वल हैं। उसी तरीके से अगर अपन ये बी ई को मीडियन ले लें, यहाँ पर मैं लिखता हूँ B E is also a median, ये भी हमारा एक मीडियन है किसका, तो ट्रायंगल ए बी सी का मीडियन है। तो अगर ये बी ई भी मीडियन है तो यहाँ हमारा ए बी ई और सी बी ई ये दोनों का भी जो एरिया होगा आपस में इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग वो भी लिख देंगे कि इसलिए area of triangle, sorry triangle ऐसे बना देता हूँ, ए बी ई जो होगा वो इक्वल होगा area of triangle triangle C B E के, ओके। और ये दोनों भी इक्वल क्यों हो गए, क्योंकि ये मीडियन था, यानी कि मीडियन क्या करता है, आधा कर देता है पूरे ट्रायंगल को, यानी कि ए बी सी को, ओके। अब हम लोग यहाँ से ध्यान दें कि हमारा A C F B C F ये भी ए बी सी के बराबर है, A B C B E जो है ये भी ए बी सी के बराबर है, यानी कि ये चारों भी आपस में इक्वल हो गए। अब हमको चारों को इक्वल नहीं लेना है, हमको जिसका जरूरत है हम लोग केवल वही वाला लेंगे। तो मैं इधर से ले लेता हूँ ये वाला ट्रायंगल ए है ना, ए सी एफ वाला जो ट्रायंगल है, क्योंकि इसमें ये वाला मेरा पार्ट आ रहा है ए एफ जी ई, और इधर वाला भी मैं ट्रायंगल ले लेता हूँ जिसका नाम है हमारा बी सी एफ, क्योंकि इसमें हमारा ये वाला ट्रायंगल आ रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से लिखेंगे, इसको इक्वेशन वन नाम दे दो आप लोग, इसको इक्वेशन नंबर टू दे दो। यहाँ पर लिख दो from Equation one and two. Equation one और टू से हमको क्या पता चल रहा है कि हमारा जो ए एफ सी है, area of triangle A C F नाम दिया था तो ए सी एफ ही लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, वो इक्वल होगा इस वाले के जिसका नाम है हमारा बी सी एफ, ठीक है। ए सी एफ इसको लेता हूँ, ना ना ना, लेकिन अगर मैं इसको लूँगा तो कॉमन कहाँ आएगा ना, ये वाला नहीं लेते हैं हम लोग, ये वाला लेते हैं, ए बी ई ले लेते हैं, क्योंकि हम मेरे को ना ये वाला कॉमन चाहिए ताकि ये वाला पार्ट आ जाए और ये पार्ट दोनों आ जाए। तो ये वाला है ना, इन ये वाले ट्रायंगल में और इस वाले ट्रायंगल में कॉमन निकल रहा है, तो मैं इसको ले लेता हूँ A B E, A B E नाम दिया था ना, हाँ, तो इसका नाम है ए बी ही देता हूँ कि एरिया ऑफ ट्रायंगल जो ए, ओहो मैं क्या लिख रहा हूँ भाई, ए बी ई जो होगा वो इक्वल हो जाएगा किसके, तो यहाँ पर बी सी एफ के, इसका नाम बी सी एफ दिया था, क्या दिया था भाई, हाँ बी सी एफ ही दिया था, तो यहाँ हो जाएगा हमारा ट्रायंगल बी सी एफ के, ये वाला और ये वाला भी आपस में इक्वल हो जाएंगे, जैसे मैंने बताया चारों आपस में इक्वल है तो हम लोग ये दोनों को इक्वल ले लेंगे क्योंकि दोनों जो है हाफ ऑफ ए बी सी के इक्वल हैं। ओके, तो अगर ये दोनों इक्वल हैं तो अब मैं क्या करता हूँ, दोनों साइड से ना इस वाले पॉइंट को माइनस कर देता हूँ जिसका नाम है बी जी एफ। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर दोनों में अगर माइनस करूँ, ट्रायंगल ए बी ई में से माइनस करो ट्रायंगल बी जी एफ को, और उसी तरीके से इधर भी हमारा जो ट्रायंगल बी सी एफ बना है उसमें से माइनस कर दो ट्रायंगल बी जी एफ को, तो दो इक्वल के दोनों साइड हमने सेम चीज़ को माइनस किया है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ़ायदा क्या होगा उसको माइनस करने से, अगर मैं ए बी ई में से इसको माइनस कर दूँ इस वाले पार्ट को तो बचेगा क्या, ए एफ जी ई बचेगा ना, तो बस यहाँ पर वही लिखूंगा मैं, इसको माइनस किया मैंने तो मेरे पास बचा area of A F G E. और उसी तरीके से इस साइड बी सी एफ में से अगर मैं बी, देखो बी सी एफ में से अगर ये पार्ट माइनस करूँ तो बचेगा क्या, बी जी सी बचेगा, और या फिर बी सी जी बोल सकते हो आप लोग इसको। तो यहाँ पर मैं वही लिख देता हूँ area of triangle B C G, और यही चीज़ अपने को प्रूव करना था। बस क्वेश्चन में हमको ये वाला लेफ्ट में दिया था, ये राइट में दिया था, कोई दिक्कत नहीं है, आप आगे पीछे करके लिख सकते हो, क्योंकि इक्वल अगर बीच में लगा है तो दोनों आपस में इक्वल ही कहलाएंगे, चाहे वो किधर लिखा रहे हैं। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। I hope आपको ये बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे तीनों क्वेश्चन। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, क्योंकि अब हमारा वीडियो थोड़ा ज़्यादा लेंथी हो रहा है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको फिर आगे के जो क्वेश्चन है ना उन्हें सॉल्व करना सिखा दूंगा। Thank you for watching.